कपास की कीमतों में इस साल की शुरुआत से ही तेजी जारी है। जनवरी 2024 से अब तक 15 फीसद से अधिक का उछाल दर्ज किया गया है, जबकि सितंबर तक कपास की कीमतों में और उछाल होने का अनुमान लगाया गया है और इसकी वजह अंतर्राष्ट्रीय कपास बाजार में कीमतें चिंताजनक तरीके से ऊपर जाना है और वर्तमान में भारतीय कीमतों से अधिक होना है। कीमतों में यह बढ़ोतरी फिलहाल किसानों को फायदा पहुँचा रही है, लेकिन जानकारों ने चिंता जताई है कि इस स्थिति के चलते भारतीय किसानों को पिछले साल की तरह अपनी उपज रोकनी पड़ सकती है, क्योंकि कपास मिलों ने बढ़ती कीमतों पर चिंता जताई है और टेक्सटाइल वैल्यू चैन को अधिक नुकसान होने की आशंका की बात की है। आपको बता दें कि कपास व्यापारियों और जानकारों का कहना है कि 2024 की शुरुआत से ही 15 फीसद से अधिक की तेजी के बाद सितंबर तक शेष सीजन के लिए कपास की कीमतें मजबूत रहने की संभावना है और अगर मौजूदा तेजी जारी रहती है तो भारत का कपास निर्यात अक्टूबर सितंबर 2022-23 सीजन में 15.5 लाख गांठ यानी 170 किलोग्राम के निचले स्तर से ऊपर जा सकता है। हालाँकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जारी तेजी मिलों और टेक्सटाइल सेक्टर को कपास खरीद पर विपरीत असर डाल सकती है, जो किसानों के लिए परेशानी बन सकता है। वहीं वायदा बाजार आईसीई पर कपास वर्तमान में डेढ़ साल के हाईएस्ट लेवल पर कारोबार करता दिखाई दिया है। इसकी वजह व्यापारी सट्टा खरीद को मान रहे हैं। हालाँकि प्राकृतिक फाइबर की मांग निरंतर बनी रहना भी तेजी का कारण बताया गया है। वहीं आईसीई पर वर्तमान में मई वायदा कपास बानवे दशमलव एक तीन जीरो सेंट यानी साठ हजार चार सौ पचास रुपये प्रति कैंडी चल रहा है, जबकि एमसीएक्स पर मई वायदा उनसठ हजार नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास कारोबार करता दिखाई दिया है। वहीं राजकोट में निर्यात के लिए बेंचमार्क शंकर छह कपास की कीमत सत्तावन हजार छह सौ रुपये प्रति कैंडी दर्ज की गई है। एपीएमसी में कपास का मॉडल मूल्य यानी जिस दर पर अधिकांश व्यापार होता है वो सात हजार रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला है। पिछले सप्ताह से इसमें पाँच सौ रुपये की कीमतों की तेजी आई है। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक जानकारों का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय कपास बाजार चिंताजनक तरीके से ऊपर जा रहा है और वर्तमान में भारतीय कीमतों से अधिक चल रहा है। इसके नतीजे में भारतीय किसानों को पिछले साल की तरह अपनी उपज रोकनी पड़ सकती है। भारतीय कीमतें उसी के अनुरूप बढ़ सकती हैं। Bureau report, market times TV.